एक लड़की अपनी आँखों में आँसू लिए हुए गोद में बच्चे को सुलाकर ट्रेन की सीट पर अपना सिर टिकाती है। उसने आँखें बंद करके उसके साथ एक ही दिन में कितना कुछ हो गया, उसके बारे में सोचने लगी। एक दिन पहले कुछ लड़कियाँ आपस में हँसते हुए बातें कर रही थी। तभी उनमें से एक लड़की ट्रेन से बाहर देखते हुए बोली, यार, पता नहीं, यह लखनऊ जाने वाली ट्रेन कब रवाना होगी। तब उनमें से दूसरी लड़की हँसते हुए बोली, जानवी, हम सिर्फ़ दो मिनट पहले ही बैठे हुए हैं, समय होने पर अपने आप चलेगी। जानवी इस कहानी की हीरोइन है, जो तीन साल बाद अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करके बनारस से अपने घर लखनऊ शहर वापस जा रही है। जानवी के घर में उसके पापा मनोहर शर्मा, माँ कौशल्या जी, छोटे भाई बहन विवान और तापसी और उसकी दादी हैं। जानवी के पापा लखनऊ के सरकारी स्कूल में शिक्षक हैं। जानवी का बचपन से सपना था कि वह बड़ी होकर एक वकील बनना चाहती थी। इसलिए उसके पापा ने उसे बनारस की सबसे अच्छी कॉलेज में उसका एडमिशन करवाया था। इस वजह से वह बनारस की गर्ल्स हॉस्टल में रहती थी। ट्रेन लखनऊ जाने के लिए रवाना हो जाती है। रात का समय, जानवी अपनी शीट पर सो रही थी, तब उसे बाहर से अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगी। उसने आँखें खोली और उठकर खिड़की से बाहर देखा तो देखा कि ट्रेन किसी स्टेशन पर रुकी हुई थी। वह अपनी शीट से उठकर खड़ी हुई और बाहर की ओर जाने लगी। तभी उसे एक औरत से टकरा गई। जानवी ने जब सामने देखा तो उसकी आँखें फटी की फटी रह गईं। उसके सामने खड़ी औरत का पूरा शरीर खून से लथपथ था और उसने अपनी बाहों में एक बच्चे को छुपा रखा था। उस औरत को इस हालत में देखकर जानवी उसके करीब गई और चिंता से बोली, क्या आप ठीक हैं? किसने की है आपकी यह हालत? तभी वह औरत खुद को संभालते हुए दर्दभरी आवाज में, मेरे पास इतना समय नहीं कि मैं तुमसे कुछ भी कह सकूँ, बोली। इसके साथ ही वह औरत नीचे गिर गई और उसके हाथ से बच्चा छूटने वाला था कि जानवी ने उसे जल्दी से अपनी बाहों में थाम लिया। जानवी उस बच्चे के साथ नीचे बैठी और उस औरत को संभालते हुए बोली, आपकी हालत तो बहुत खराब हो रही है, मैं किसी को मदद के लिए बुलाऊं? तभी वह औरत जानवी के सामने हाथ जोड़कर रोते हुए, प्लीज किसी को भी मत बुलाइए, मेरे बच्चे की जान को खतरा है। हमारे पीछे कुछ गुंडे पड़े हुए हैं जो हमें मारना चाहते हैं। यह कहते हुए वह औरत अपनी सारी बातें जानवी को बता देती हैं। उस औरत की बात सुनकर जानवी की आँखों में से आँसू बहने लगे।
अब उस औरत की साँसें फूलने लगी थी, उसके शरीर के घाव से खून बह रहा था। तभी वह औरत जानवी के हाथ में एक नोटबुक और अपने बच्चे का हाथ सौंप देती है। जानवी कुछ समझ पाती है और फिर उस औरत को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन वह तो मर चुकी थी। तभी जानवी को वहाँ किसी के आने की आहट होती है तो वह जल्दी से बच्चे को लेकर अपनी शीट पर आ जाती है। बच्चा सो रहा था, इसलिए जानवी उसे अपने सीने से लगाकर बच्चे और खुद को ब्लैंकेट से ढककर शीट पर सोने का नाटक करती है। जब जानवी को ट्रेन चलने का एहसास होता है तो वह अपना चेहरा ब्लैंकेट से बाहर निकालकर देखती है। तभी उसे ट्रेन में कुछ आदमी दिखाई देते हैं, जो कुछ ढूंढ रहे थे। जानवी उन्हें देखकर समझती है कि वे सब आदमी इस बच्चे को ही ढूंढ रहे हैं। जानवी जल्दी से खुद को ब्लैंकेट के अंदर छुपा देती है। सुबह का वक्त, जानवी अपनी सहेलियों को मिले बिना ही बच्चे को माँ की तरह ही सीने से लगाकर ट्रेन से उतर जाती है। दूसरी तरफ जानवी के घर पर कौशल्या जी तुलसी की पूजा करते हुए मनोहर शर्मा से बोली, सुनिए जी, क्या आपने बिटिया को फोन लगाकर पूछा वह कब तक आ जाएगी? मनोहर शर्मा हंसते हुए अखबार को टेबल पर रखते हुए कौशल्या जी के पास आकर उनके कंधे पर हाथ रखते हुए कहते हैं, हम जानते हैं आप अपनी बेटी से बहुत प्यार करती हैं, लेकिन थोड़ा सब्र रखिए। जानवी का कॉल सुबह सुबह ही आ गया था। वह लखनऊ आ गई है और कुछ ही देर में यहाँ आ जाएगी। इसे सुनकर कौशल्या जी खुश होकर किचन की तरफ चली जाती हैं। तभी विवान और तापसी बाहर से भागकर अंदर आते हुए बोलते हैं, पापा, मम्मी, दादी, जानवी दी आ गई। यह सुनकर सभी खुश होकर धार के मेन गेट पर आ जाते हैं। जानवी को इतने सालों बाद देखकर सभी की आंखें भर आती हैं। कौशल्या जी जैसे ही जानवी को अपने गले लगाने वाली थी, तभी उन्हें बच्चे के रोने की आवाज सुनाई देती है। सभी की नजर जानवी की गोद में लिए हुए बच्चे पर जाती है। बच्चे को देखकर मनोहर शर्मा, कौशल्या जी और दादी का चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है। जानवी उन्हें इस बच्चे के बारे में कुछ बताती, उससे पहले ही कौशल्या जी ने जोरदार थप्पड़ जानवी के गालों पर मार दिया। जानवी अपने गाल सहलाते हुए सबकी ओर देखकर बोली, मम्मी, पापा, दादी, आप सभी एक बार हमारी बात तो सुनिए।
तभी दादी गुस्से में मनोहर शर्मा की ओर देखकर बोली, लल्ला, मैंने तुम्हें मना किया था ना कि लड़की को घर से दूर हॉस्टल में मत भेजो, आज देख लिया ना इसका परिणाम। यह लड़की न जाने कहाँ मुंह काला करवा के आ गई है। और इसकी हिम्मत तो देखो, अपने पापा को भी साथ लेकर आई है। कौशल्या जी जमीन पर बैठकर रोते हुए जानवी से कहती, क्या तुम्हें यह सब करते हुए शर्म नहीं आई? क्या तुम्हारे दिल में हम सब का एक बार भी ख्याल नहीं आया? तभी मनोहर शर्मा जानवी का हाथ पकड़कर उसे घर से बाहर निकालकर कहते हैं, आज से तुम हमारे लिए मर चुकी हो, कभी भी इस घर की दहलीज मत लांघना। यह कहकर वे मेन गेट बंद कर देते हैं। जानवी कुछ देर तक मेन गेट बजाती है, लेकिन कोई गेट नहीं खोलता, तो वह उस घर को छोड़कर अपने नए सफर पर चल देती है। जानवी अपनी खास सहेली मानसी को कॉल करके अपने लिए कुछ रहने का इंतजाम करने को कहकर फोन कटा देती है। मानसी और जानवी बचपन की खास सहेली हैं, जो बैंगलोर सिटी में जॉब करती हैं। मानसी अपने फोन को देखकर ना हाय ना हल्लो, सिर्फ हुक्म देकर कॉल कटा दिया। आने दो, मैडम जी को बाद में उनकी खबर लेती हूँ। यह कहकर जानवी के लिए अपने फ्लैट का गेस्ट रूम साफ करने चली जाती है। लखनऊ रेलवे स्टेशन पर जानवी बच्चे के लिए सारे जरूरत के सामान खरीद कर लखनऊ शहर से बैंगलोर जाने वाली ट्रेन में बैठ गई। जानवी के आसपास बैठे सभी यात्री उसे और बच्चे को ही देख रहे थे। तभी उनमें से एक बुजुर्ग महिला बोली, बेटा, तुम्हारा बच्चा बहुत ही प्यारा है। क्या यह तुम्हारा पहला बच्चा है? इसका नाम क्या है? जानवी को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या जवाब दे, लेकिन उसे दुनिया के सवालों के आज नहीं तो कल जवाब देने ही पड़ेगा। इसलिए उसने बिना किसी डर से कहा, हाँ आंटी, यह मेरा पहला बच्चा है, इसका नाम करण है। ऐसे ही बात करते हुए रात हो जाती है। जानवी अपने ख्याल में खोई हुई थी। तभी उसे करण के रोने की आवाज सुनाई पड़ी। वह जल्दी से आंख खोल करण को अपनी बाहों में लेकर उसे बोतल से दूध पिलाने लगती है। करण शांत होकर जानवी की तरफ टक देख रहा था। जानवी उसके सिर पर किस करते हुए बोली, बच्चा, इस दुनिया में हम दोनों ही एक दूसरे का परिवार हैं। आज से करण जानवी शर्मा के नाम से ही तुम्हारी पहचान होगी। मैं ही तुम्हारी माँ और बाप हूँ।
मैं कभी तुम्हारे या मेरे अतीत का साया तुम्हारे पास नहीं लाऊँगी। यह तुम्हारी माँ का वादा है। यह कहकर जानवी करण को अपनी बाहों में भरकर चैन से सो जाती है। एक लड़की आंखों में आंसू लिए हुए गोद में बच्चे को सुलाकर ट्रेन की शीट पर अपना सिर टिकाती है। आंखें बंद करके उसके साथ एक ही दिन में कितना कुछ हो गया है, उसके बारे में सोचने लगी। लखनऊ रेलवे स्टेशन पर जानवी बच्चे के लिए सारे जरूरत के सामान खरीद कर लखनऊ शहर से बेंगलोर जाने वाली ट्रेन में बैठ गई। जानवी के आसपास बैठे सभी यात्री उसे और बच्चे को ही देख रहे थे। तभी उनमें से एक बुजुर्ग महिला बोली, बेटा, तुम्हारा बच्चा बहुत ही प्यारा है। क्या यह तुम्हारा पहला बच्चा है? इसका नाम क्या है? जानवी को समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या जवाब दे, लेकिन उसे दुनिया के सवालों के आज नहीं तो कल जवाब देने ही पड़ेगा। इसलिए उसने बिना किसी डर के कहा, हाँ आंटी, यह मेरा पहला बच्चा है। इसका नाम करण है। ऐसे ही बात करते हुए रात हो जाती है। जानवी अपने ख्याल में खोई हुई थी, तभी उसे करण के रोने की आवाज सुनाई पड़ी। वह जल्दी से आंख खोल करण को अपनी बाहों में लेकर उसे बोतल से दूध पिलाने लगती है। करण शांत होकर जानवी को एक टक देख रहा था। जानवी उसके सिर पर किस करते हुए बोली, बच्चा, इस दुनिया में हम दोनों ही एक दूसरे का परिवार है। आज से करण जानवी शर्मा के नाम से ही तुम्हारी पहचान होगी। मैं हूँ तुम्हारी माँ और बाप। मैं कभी भी मेरे या तुम्हारे अतीत का साया तुम्हारे पास नहीं आने दूंगी। यह तुम्हारी माँ का वादा है तुमसे। यह कहकर जानवी करण को अपनी बाहों में भरकर चैन से सो जाती है। आखिर वह औरत कौन थी? करण की जान को किससे खतरा है? जानवी की किस्मत उसे आखिर किस तरफ लेके जाएगी? इसके आगे की ऑडियो सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।